आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कुछ एसी डरावनी चीज़े जो आपने शायद पहले कभी नहीं देखी होंगी और मैं आपको पूरा भरुसा दिलाता हूँ कि वीडियो को पूरा देखिए आपको जरूर मजा आने वाला है तो चलिए इसी के साथ करते हैं धमागेदार वीडियो को स्टाट लेकिन उससे पहले आप से एक छोड़ी से रिक्वेस्ट है अगर आप चेनल पर फर्स टाइम आए हैं और इसी टाइप की हांटेट, क्रीपी, मिस्टीरियस वीडियो देखना पसंद करते हैं तो अभी के बूत ने घसीट लिया था, आई इस पर नजर डालते हैं, यहाँ पर यह बंदा दावा करता है कि मेरी बच्ची को बेट के नीचे किसी चीज ने घसीटा था और वो चीज कोई बूत ही थी, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि CCDV केमरा रिकॉर्ड कर रहा है, बच्ची अपने चा रही होगी, यह काफी ज्यादा वाइरल वीडियो है और तकरीबन इसे 85 लाख लोग देख चुके हैं, खलाकी देखने में यह घटना काफी मामूली नजर आती है, क्योंकि अक्सर बच्चे इसा करते हैं, जब वो जमीन पर होते हैं तो गुटने चलकर पलंग के नीचे चले जाते हैं, लेकिन ये किस्सा थोड़ा सा अजीब है, क्योंकि जब हम आपको इसकी आवाज सुनवाइंगे, तब आपको भी लगेगा कि हाँ, यहाँ पर कुछ तो गड़बर सरूर है, तो आईए इस वीडियो की ओरिजनल आडियो किलिप भी सुनी लेते हैं, तो आपने सुना बच्चे किस तरीके से मम्मी कहकर पुकार रही है, और उसके आवाज में काफे डर भी नज़रा रहा है, यह वीडियो लास वेगाट से आया है, और इसी साल का यालिकी फेबरोरी 2021 का है, जबकि वहाँ पर आसमान में अजीब औ गरीब रूशनिया दिखा आपना को वहाँ के एक न्यूस चैनल फॉक्स फाइव ने लाइव कवर भी किया था, उनके एक पत्रकार सुभा के पांच बचे लोकेशन पर पहुंच गए थे और सबच रिकाट कर रहे थे, ज्यादा तर लाइट एक ही लाइन में नजर आ रही थी और ये दक्षिन की दि निपसलो हॉब को झाब आ प्ली का रहे वी लाइव को तर विषै लीक प्यlakयि लोक्ताव के ला एक्क्तरे सक्वा प्ली कोुपर बच्कॉच यर्ग ये लुमा यॉटेश प्ली 1 तोपय श्य यूफो जो दो एक प्रवाइब करना दो दो जो एक रहा है विए गाए जो फिल्टेश को देखा था। इस आखे मेरे रहने वाले कई लोगों ने इन लाइट्स को देखा था। कई लोगों ने ये अंदाजा लगाया कि इस पैसेक्स का शायद कोई अभ्यास चल रहा होगा वही पर एर फोस का बेज भी है तो कई लोगों ने कहा कि एर फोस के जवान कोई परशिक्शन कर रहे होंगे लेकिन बाद में ये दोनों ही बाते खलत साबित होई क्योंकि दोनों ही संस्ताओं ने इस टाइप के किसी भी परिक्शन या परशिक्शन से इंकार कर दिया तो आज भी ये कुछ दियूल जी हुई है कि आखर उस दिन जो लाइट्स नजर आई थी वो क्या चीज थी आपको क्या लगता है क्या ये कोई एलियन थे जो हमारी परत्वी का जाइजा लेने आई थे कमेंट करके जरूर बताएं आईए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट वैसे तो ये फोटो बड़ा सामानी सा नजर आता है यहां पर एक प्यारी सी बच्ची खड़े हुई है लेकिन अगर ध्यान दिया जाए तो ये फोटो काफी स्यादा टराफना भी है ये फोटो रेडिट पर अप्लोड किया गया और इसके डिस्क्रिप्शन में बताया गया कि ये फोटो टो क्यों का है यहां पर माबाब ने पनी इस चोटी बच्ची का फोटो इसी जगा पर किलिक किया था जहां पर से अभी उन्होंने ये फोटो अप्लोड किया है वो बताते हैं कि पिक्चर में लड़की अकेली थी लेकिन जब ये फोटो बहार आया तब आप देख सकते हैं उग्रियात की तरफ एक भयानक से दिखने वाला क्रीचर ख़ड़ा हुआ नजर आता है रेडिट पर अपलोड करने के बाद इस फोटो को कई लोगों ने देखा और अपनी पर्तिक रियाए थी ज़्यादा दर लोगों का ये कहना था कि ये कोई शेतान है या फिर कोई भूत है लेकिन सबसे ज़्यादा कमाल की बात ये थी कि जब वहाँ पर कोई मौजूद ही नहीं था तो ये क्या चीज़ थी जो अचानक से केमरा में कैप्चर हुई थी आप क्या सोचते हैं इस फोटो के बारे में कमेंट करके जरूर बताएं आईए देखते हैं नेक्स्ट यहाँ पर दिखाई देने वाली ये चीज़ कोई नॉर्मल धूल का कण है या फिर कोई आत्मा है चोकि यहाँ पर लगे सीसी टीवी केमरा ने रिकार्ट की है कई चानकारों ने इस वीडियो को देखा उनका तरकिये था कि जब भी कोई धूल का कण उरता है तो वो एक लीनियर पेटर्न में उखता है यानि कि एक लाइन में उखता है लेकिन अगर इस कण को या इस अजीब खरी प्रोशनी को देखा जाए तो ये अलग-अलग मूमेंट करती हुई नजर आती है पहले उपर से नीचे फिर राइट से लेफट तो आपको क्या लगता है क्या ये नॉर्मल चीज है या फिर ये कोई पैरा नॉर्मल चीज है ये तस्वीर एक बेबी मूनिटर केमरा से अटोमेटिकली किची हुई तस्वीर है आप देख सकते हैं इसका शेप कितना ज्यादा टराफना नजर आता है दरसल ये एक ऐसा केमरा है कि जब भी कोई मूमेंट होता है तो ये फोरन उस मूमेंट की तस्वीर क्लिक कर लेता है अगर हम ध्यान से देखें तो ये किसी इनसान के चेहरे की आकरती नजर आती है इसा लगता है कि कोई साइट पोस्ट दे रहा हो लेकिन दरसल माबाब बताते हैं कि हमारे अलावा घर में कोई भी नहीं था और कोई आया गया भी नहीं है तो आखर ये क्या चीज़ थी जो केमरा ने रिकॉड की है इस वीडियो के बारे में बताया گया कि ये वीडियो हमारे ही देश इंडिया के साउथ का है और यहां पर गाओ वाले ये कहते हैं कि इस जगा पर एक आत्मा भटकती है और आज इस बंदे ने इस आत्मा को अपने केमरा माई रिकॉर्ड भी किया है यहां तक कि रात में भटकने वाले इस भूत के उपर वहां के लोकल मीडिया ने भी स्टोरी कावर किया है अब यहाँ पर इस बंदे ने इस बूद को तो रिकॉर्ड किया है, साथ में मीडिया ने भी इसे दिखाया है, लेकिन यह हम पर डिपेंड करता है कि हम इस पर ट्रस्ट करते हैं या फिर नहीं करते हैं, यहाँ पर ये बंदा अपनी कार से जा रहा था, तब ये अचानक से सा स्पीड में चलाते हुए आगे बढ़ता है, फिर उससे समझाता है कि सामने दर असल कोई गफन पहने हुए खड़ा है, यह देखने के बाद इस बंदे की आगे जाने की हमत बिल्कुल नहीं होती, यह अपनी कार को रिवर्स करता है और यहीं से वापस लुट जाता है, हाल कुछ भी इस रोड पर बटा करी है, आपको क्या लगता है, कि आप इस चीज़ को मानते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं, और अगर यह घटना आपके इलाके की है, तो तो आप जरूर कमेंट करके बताएं ताकि लोग जान सकें आकिर इसकी हाकिकत क्या है, यह वीडियो कह पीचे से एक डराबना चेहरा जाकता हुआ भी नजर आता है, इस वीडियो का टाइटल भी यही था कि पेड़ के पीचे से एक शेतान छांक रहा है, वजब इस भयानक चेहरे को देखकर हम यह तो नहीं कह सकते कि यह इनसान ही है, क्योंकि इतनी रात में और इतने डराबन चेहरे वाला कोई इनसान तो नजर नहीं आ सकता, चाहे आप इस वीडियो को कितनी ही बार रिवस फारवर्ड करके देख लें, लेकिन आपको बिल्कुल लगेगा कि यह ज़रूर कोई भूत हो सकता है, यहां पर सिर्फ यही चीज डरावनी नहीं है, अगर आप ध्यान देंगे तो पेड के नीचे दो चमकती हुए आके भी नजर आती है, वो सिर्फ एक या दो सेकंड के लिए नजर आती है और उसके बाद वो चमकना बंद हो जाती है, वो क्या चीज थी, वो भी बिल्कुल समझ नहीं आता, हलाकि इस औरत ने या महिला ने जो भी इस टाइम इस वीडियो को रिकॉर्ट कर रही है, उसकी भी इस पर नजर नहीं बड़ी थी, आपको क्या लगता है, ये क्या चीज हो सकती है, कमेंट करके जरूर बताएं, और इस जी के साथ आज का मारा वीडियो यहीं पर खत्म होता है, जहां पर हमने देखें कुछ दराबनी वीडियो, कुछ भूता फूटेजिस, आशा करता हूँ कि ये पूरा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा, अगर वीडियो पसंद आया हो, वीडियो चल लगा हो, तो वीडियो को एक लाइक कर दें, और अपने सारे ही सोचल नेटवर्क पर भी इसे शेयर कर दें, तुम मिलेंगे अगले धम्मा के दार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाइबाइ, गुड़नाइट, सायोनारा,